हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का examshala के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम हिमांशु और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 3 फरवरी के current affair MCQ। Current affair MCQ में आज हम लोग देखेंगे 3 फरवरी और लगभग 2 फरवरी के करंट अफेयर एमसीक्यू। ठीक है, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के एमसीक्यू। इसमें आपसे पहला क्वेश्चन ये पूछा है कि अभी हाल ही में किस मेट्रो ने फर्स्ट मेट्रो स्टेशन कंट्री में बना है जिसने अपने यहाँ पर सभी कोचेस को अल्ट्रावायलेट रेज से सैनिटाइज किया, मतलब करने का यहाँ पर डिसीजन लिया है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है लखनऊ मेट्रो। लखनऊ मेट्रो ने अभी हाल ही में जितने भी मेट्रो कोचेस हैं उन मेट्रो कोचेस को साफ करने के लिए यहाँ पर अल्ट्रावायलेट रेज को यूज किया है, जिससे क्या हो कि यानी प्रॉपर सैनिटाइजेशन किया जा सके और साथ साथ में कोविड-19 के फैलने का खतरा कम हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में यानी 6 स्टेट है जिनके साथ अभी हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने एक एमओयू साइन किया है, memorandum of understanding, and that is a strengthening teaching learning and results for state programs, यानी इसका शॉर्ट नेम हो जाएगा स्टार्स। ठीक है, to improve the quality and governance of school education in 6 Indian states. तो आपको ये बताना है कि ये जो प्रोजेक्ट साइन हुआ है, ये एमओयू साइन हुआ है, इसका अमाउंट कितना है। ठीक है, ये आपको बताना है। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है $500 मिलियन यहाँ पर ये लोन साइन किया गया है। और इसके तहत क्या होगा कि वर्ल्ड बैंक इन 6 स्टेट में यहाँ पर स्ट्रेंथनिंग टीचिंग्स लर्निंग के लिए 500 मिलियन डॉलर एक्सपेंस करेगा, और जिससे क्या हो सकेगा यहाँ पर quality and governance of school education system हमारा इंप्रूव होगा। बेसिकली एजुकेशन सिस्टम किसी भी इकोनॉमी का एक बेस पिलर होता है। अगर इकोनॉमिक में ग्रोथ करना है, इकोनॉमिक्स में ग्रोथ करना है, तो आप देखोगे इकोनॉमिक ग्रोथ करने के लिए आपका जो सबसे पहला पिलर है वो एजुकेशन है। एजुकेशन के बाद यहाँ पर आपका अगर फोकस करते हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट एंड उन सभी जगहों पर, तो आप देखोगे कि इकोनॉमी तेजी से क्या करती है, ग्रो करती है। And this include the Himachal Pradesh, मतलब आप देखिए हिमाचल प्रदेश, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान में ये प्रोजेक्ट चलाया जाएगा। ठीक है, तो इन स्टेट्स के नाम भी याद रखना आपको जरूरी है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि Singapore based neo banking startup Starts Finance sign, अभी हाल ही में एग्रीमेंट साइन किया है किस बैंक के साथ, जिसके साथ मिलकर को branded contactless prepaid card launch करेंगे। यानी सिंगापुर बेस्ड एक अभी हाल ही में नियो बैंकिंग स्टार्टअप है जिसका नाम है स्टार्सफिन। स्टार्सफिन ने अभी हाल ही में एग्रीमेंट साइन किया है किस बैंक के साथ, ये आपको बताना है। ठीक है, तो इसका सही आंसर है यानी SBM bank of India, इसके साथ में अभी हाल ही में इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है। किस चीज के लिए? नियो बैंकिंग के लिए। बात यहां पर समझिए, एक को ब्रांडेड कॉन्टैक्टलेस प्रीपेड कार्ड जारी करेंगे, लेकिन यहां पर उससे भी जरूरी बात यह है कि what is a neo banking. Neo banking क्या होती है? तो नियो बैंकिंग का मतलब होता है यानी जब बैंकिंग की जो आपको सर्विस मिल रही है, बैंकिंग की जो आपको सर्विस मिल रही है वो सर्विसेज आपको कंप्लीटली ऑनलाइन मिल रही, यानी थ्रू the visiting, यानी कोई भी फिजिकल कनेक्टिविटी नहीं है, सारी चीजें यहाँ पर आपको ऑनलाइन के थ्रू मिल रही हैं। तो इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं? नियो बैंकिंग बोलते हैं। ये चीज याद रखना है। इसमें क्या याद रखना है, सिंगापुर बेस एक स्टार्टअप है जिसका नाम है स्टारस्पिन, और जिसने अभी हाल ही में SBM bank of India के साथ में एक एग्रीमेंट साइन किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि according to the world economic situation and prospectus 2021 के अकॉर्डिंग अभी हाल ही में UN department for economic and social affairs ने बांग्लादेश की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है उसको ये बताया है कि कितने परसेंट यहाँ पर डाउन हो गई है। एक्चुअली में क्या है कि ये सारे क्वेश्चंस इंडिया के प्रोस्पेक्टिव से आते हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है ना कि मे भी यहाँ पर क्वेश्चंस नेबरिंग कंट्री से भी पूछ लेता है। तो यहाँ पर ये देखिए इसका सही आंसर क्या है, 0.5% यहाँ पर जीडीपी डाउन होगी due to the reason of COVID-19 pandemic. ठीक है, तो इतना परसेंट हमारी जीडीपी ग्रोथ डाउन हो रही है। ठीक है, पहले कितनी थी, 8.4% थी, और उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे लगभग यहाँ पर 7.9%, 7. आपका 6% यहाँ पर ये इकोनॉमिक ग्रोथ रहेगी। ठीक है, तो इंडिया से काफी बेहतर है बांग्लादेश की GDP growth rate, because of India की तो ग्रोथ रेट जो कॉन्ट्रैक्ट कर चुकी है और माइनस में जा चुकी है। तो साउथ एशिया में आप देखोगे सबसे बढ़िया जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो आपका यहाँ पर किसका, बांग्लादेश का है। इसने काफी अच्छा अपने इकोनॉमी में काम किया है, गवर्नेंस में काफी बेहतर काम किया है, तो इसलिए बांग्लादेश की भी जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो पॉजिटिव में है आज। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि as per the National Statistical Office NSSO के अकॉर्डिंग अभी हाल ही में इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है फाइनेंशियल ईयर 2020 में, ठीक है, रिवाइज्ड करके कितना डाउनवर्ड जाएगी, how what is the percentage, and उन्होंने ये बताया है कि इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है इनका रिवाइज जो डेटा रहेगा वो याद रखना है आपको कितना परसेंट है, that is the 4%। ठीक है, तो याद रखना है पहले इनका आंकड़ा था कि 4.2% यहां पर जाएगी, लेकिन अब उन्होंने रिवाइज डेटा कर दिया है 4% कर दिया है। एक्चुअली में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि सर बहुत सारे लोगों के यहाँ पर जीडीपी आंकड़े आते हैं, सबके एग्जाम में पूछे जाते हैं कौन कौन से याद रखना है। तो एक्चुअली में होता क्या है, यानी जो क्वार्टरली हमारा इंप्रूवमेंट होता है या क्वार्टरली रिजल्ट आता है इकोनॉमी का, तो उसके अकॉर्डिंग यानी जितने भी हमारे यहाँ पर ऑफिस हैं, आरबीआई हो गया, एनएसएस हो गया, सीएसओ हो गया, फिक्की हो गया, तो ये सारे लोग अपना क्या करते हैं, एक तरीके से रिवाइज डेटा निकालते हैं। इसीलिए वो देखो एक दो महीने बाद वहां पर वो चर्चा में रहता है, ठीक है। तो ये चीज याद रखना है। इसमें एक पर्टिकुलर एक कॉलम बना लीजिए, उसके अकॉर्डिंग इंडिया और अब्रॉड के दोनों जगहों की एजेंसियों के यहाँ पर आप प्रोजेक्टेड ग्रोथ रेट लिख सकते हैं, इससे आपको इजीली याद हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि वर्ल्ड बैंक ने भी हाल ही में 1500 मिलियन डॉलर इंप्रूवमेंट मतलब दिए हैं, किसके लिए? To improvement of road and digital connectivity in which nations, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है Bangladesh. Which space agency has appointed Indian American Bhavya Lal? Bhavya Lal Indian American एक ओरिजिन जो है पर्सन है, जिनको अभी हाल ही में एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ बनाया गया है। तो ये किस एजेंसी ने बनाया है? बनाया है नासा ने। Next question, under the government of new vehicle scrapping policy, तो स्क्रैपिंग पॉलिसी के अंतर्गत अभी हाल ही में पर्सनल व्हीकल्स को अंडरगो फिटनेस टेस्ट के लिए गुजरना होगा, कितने सालों में ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है 20 इयर्स में उसको एक तरीके से फिटनेस टेस्ट कराना होगा, और जो कॉमर्शियल व्हीकल होंगे उनके लिए यहाँ पर 15 साल का फिटनेस टेस्ट कराना होगा, ठीक है। तो ये चीज याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में कितना परसेंट यहां पर पेट्रोल पर सेस लगाया जाएगा। तो याद रखना है पेट्रोल पर जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है उसके लिए भी हाल ही में 2.5 पर लीटर यहां पर लगाया जाएगा, और जो डीजल है, डीजल पर आप देखोगे 4 रुपए पर लीटर यहां पर लगाया जा रहा है। क्या सेस लगाया जा रहा है? ये सेस क्या होता है? सेस का मतलब होता है यानी एक प्रोसेस टैक्स ऑन टैक्स, याद रखना है टैक्स ऑन टैक्स। इसका मतलब है कि यानी टैक्स पर एक और टैक्स लिया जा रहा है जो कि एक स्पेसिफिक ड्यूटी के लिए है। इसमें ड्यूटी यहां पर बता दी गई है। ड्यूटी क्या है कि एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के लिए लिया जा रहा है, और इससे जितना भी पैसा कलेक्ट होगा वो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर पे बूस्ट किया जाएगा, इनको वहां पर लगाया जाएगा। तो आज के डिस्कशन में इतना ही। Thank you for watching. Video पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।